हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक. तो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो लेक्चर में अपन अध्याय तीन यानी कि चैप्टर तीन के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस देखेंगे और अध्याय एक और दो आपने नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आपको नीचे मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जाकर के विजिट कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, उपनिवेशवाद के कारण जाति व्यवस्था में क्या परिवर्तन आए? ठीक है, तो देखते हैं। सन 1800 से सैंतालीस तक के समय को उपनिवेशिक शासन माना जाता है, यानी कि 1800 से लेके और सैंतालीस तक, उन्नीस सौ सैंतालीस तक के समय को, जो बीच का समय है लगभग डेढ़ सौ साल मान सकते हैं। ठीक है, एक सौ सैंतालीस साल या डेढ़ सौ साल के करीब, इसे बोलते हैं हम उपनिवेशक शासन का समय था ये। ठीक है, उपनिवेशक शासन का समय माना जाता है या शासन माना जाता है इसे। ठीक है, उपनिवेशक शासन का मतलब है जब हमारे देश में विदेशी लोग शासन कर रहे थे, यानी कि जब कोई दूसरे देश, मतलब किसी देश की अर्थव्यवस्था किसी दूसरे देश के द्वारा चलाई जाती है, तो इस प्रकार के शासन को हम बोलते हैं उपनिवेशक शासन। ठीक है, तो 1800 से उन्नीस सौ सैंतालीस तक के समय को उपनिवेशक शासन माना जाता है। उपनिवेशक काल के दौरान सभी सामाजिक संस्थाओं तथा विशेष रूप से जाति व्यवस्था में बदलाव आए। मतलब अंग्रेजों ने हमारे देश में जाति व्यवस्था में बदलाव किए थे। ठीक है, जो जाति व्यवस्था है, कुछ विद्वान मानते हैं कि जो जाति व्यवस्था अपने देश में है वो अंग्रेजों की ही देन है, मतलब उपनिवेशक की देन है। ठीक है, कुछ विद्वान का कहना है कि जाति उपनिवेशवाद की देन है। उपनिवेशवाद मतलब अंग्रेजों की देन है। ये सभी परिवर्तन जानबूझकर लाए गए, और किसने लाए थे? ब्रिटिश शासकों ने कुशलतापूर्वक शासन करने के लिए जाति व्यवस्था को समझने के प्रयास शुरू किए थे। उन्हें मतलब उन्हें लगा था कि अगर बिना जाति व्यवस्था को समझे हम यहाँ कुशलतापूर्वक शासन नहीं कर सकते हैं, कि कौन सी जाति को यहाँ ऊंचा स्थान प्राप्त है, किसको नीचा स्थान प्राप्त है। जो ऊंची ऊंची जातियाँ थीं उन्हें उन्हें सुख सुविधाएं भी दी। ठीक है, लेकिन जाति के विषय में सूचना एकत्र करने का कार्य सरकारी जनगणना के द्वारा किया। अंग्रेजों ने जो सरकारी मतलब लोगों को जानने की कोशिश करी, मतलब उन्होंने जनगणना करवाई कि किस कौन सी जाति उच्च है यहाँ पर, कौन सी निम्न है और किसकी कितनी संख्या है। ठीक है, तो लेकिन जाति के विषय में सूचना एकत्र, एकत्र मतलब सूचना इकट्ठा करने का कार्य सरकारी जनगणना के द्वारा किया। किसी जाति को दूसरी जाति की तुलना में सामाजिक दृष्टि में कितना ऊंचा या नीचा स्थान प्राप्त है, ये अंग्रेजों ने जानने की कोशिश करी कि समाज के अंदर कौन सी जाति के लिए ऊंचा स्थान प्राप्त है, किसके लिए नीचा स्थान प्राप्त है और कौन संख्या में ज़्यादा है। ये सारी कुछ मतलब चीज़ें जानकारी हासिल की उन्होंने। औपनिवेशिकवाद, औपनिवेशवाद का मतलब है वह अंग्रेजन की शासन की बात कर रहे हैं। ठीक है, औपनिवेशवाद शासन द्वारा किए गए अन्य हस्तक्षेपों ने भी जाति व्यवस्था पर अपना प्रभाव डाला।
पंजाब की तरह अन्य क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर सिंचाई की योजनाएँ शुरू की गईं। जब अंग्रेज़ों को लगा कि यहाँ पर मतलब इस जाति के लोग ज़्यादा हैं तो वहाँ पर उन्होंने सुविधाएँ दी उन लोगों को ताकि वो कुशलतापूर्वक राज्य कर सकें। जैसे पंजाब में सिंचाई की व्यवस्था, अन्य राज्यों में भी जहाँ प्रबल जातियाँ थीं उच्च जाति के लोगों को व्यवस्थाएँ दी उन्होंने, ठीक है। तो पंजाब की तरह अन्य क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर सिंचाई की योजनाएँ शुरू की गईं और उसके साथ साथ लोगों को वहाँ बसाने के लिए प्रयास किए गए। इन सभी, यहाँ पर सभी है, इन सभी प्रयत्नों का भी एक अपना जातीय प्रभाव था। तो मतलब ये सारी जाति व्यवस्था को देखते हुए अंग्रेजों ने बदलाव किए थे। और हम यहाँ पर पढ़ भी रहे हैं उपनिवेशवाद के कारण जाति व्यवस्था में क्या परिवर्तन आए, मतलब अंग्रेजों के शासन के दौरान जाति व्यवस्था में क्या परिवर्तन आए, तो मतलब ऐसी कुछ परिवर्तन थे, समझ गए होंगे इसको। अब देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, जातिगत पूर्वग्रह से आप क्या समझते हैं? काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जातिगत पूर्वग्रह से आप क्या समझते हैं? तो जातिगत जाति व्यवस्था में बिना तर्क से चली आ रही पुरानी मान्यताओं को जातिगत पूर्वग्रह कहते हैं। यानी कि जाति व्यवस्था में जो पुरानी परंपराएं चली आ रही हैं, जो पूर्वग्रह हैं, ठीक है, तो उन्हीं को हम बोलते हैं पूर्वग्रह, ठीक है। बिना तर्क के चली आ रही पुरानी मान्यताओं को जातिगत पूर्वग्रह माना जाता है। उदाहरण के लिए अपनी जाति को उच्च मानना, जैसे हर व्यक्ति अपनी जाति को उच्च मानता है, ये मतलब ये कोई पुरानी परंपरा मान्यता चली जा रही है, ठीक है, और दूसरी जातियों को, अन्य जातियों को निम्न मानना पूर्वग्रह ही है, मतलब पुरानी परंपरा है, ठीक है। अपनी जाति को उच्च मानना और कुछ अन्य जातियों को निम्न मानना एक पूर्वग्रह ही है, ठीक है। छुआछूत भी एक पूर्वग्रह है। छुआछूत किसने बनाई? हम लोगों ने थोड़ी ना बनाई, ये पुरानी चली आ रही है, है ना, मान्यता, बिना तर्क की मान्यता चली आ रही है, तो लोग आज भी थोड़ा बहुत मानते हैं, अब तो धीरे धीरे कम हो गया छुआछूत, है ना, कुछ जगह है अभी। जातिगत व्यवसायों को अपनाना भी जातिगत पूर्वग्रह ही है। जातिगत व्यवसाय, व्यवसाय मतलब जो जाति के हिसाब से काम करते हैं, जैसे ब्राह्मण लोग हैं, हवन कौन करते हैं? ब्राह्मण लोग करते हैं, तो मतलब जातिगत उनका व्यवसाय है, तो ये क्या है? एक पूर्वग्रह है, पुरानी मान्यता चली आ रही है, ठीक है। तो पूर्वग्रह आप समझ गए होंगे, बहुत ही इजी क्वेश्चन था, शॉर्ट क्वेश्चन है, ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण भी है। उसके बाद ये भी क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, परिवार से आप क्या समझते हैं? तो परिवार एक समाज की वह केंद्रीय इकाई है जिसमें माता पिता, भाई बहन चाचा चाची, भतीजे भतीजी, पुत्र पुत्री आदि सदस्य शामिल होते हैं। तो मतलब इस तरह का जो परिवार होता है उसे संयुक्त परिवार बोलते हैं। परिवार वैसे दो प्रकार के होते हैं, एक होता है एकाकी परिवार। एकाकी परिवार में माता पिता और बच्चे होते हैं सिर्फ, ठीक है। और संयुक्त परिवार में मतलब माता पिता के साथ माता पिता के भाई बहन होंगे, चाचा चाची भी होंगे, और क्या होंगे, भतीजे भी होंगे, है ना, भतीजी भी होंगे और बच्चे भी होंगे और दादा दादी भी होंगे। ये संयुक्त परिवार है। तो यहाँ पे मैंने जो उदाहरण लिया है अभी परिवार, ये संयुक्त परिवार का ही है। देखो इसमें कौन है, माता पिता हैं, भाई बहन भी हैं, चाचा चाची हैं, भतीजे भतीजी, पुत्र पुत्री। तो मतलब ये कैसा है परिवार, संयुक्त परिवार है। एकाकी परिवार में क्या होता है, सिर्फ माता पिता और बच्चे होते हैं, ठीक है। परिवार आपसी प्रेम, मतलब प्रेम, परिवार में आपसी प्रेम होता है आपस में, ठीक है। आपसी प्रेम तथा उत्तरदायित्व से परिपूर्ण होते हैं, परंतु परिवार का ये रूप पारंपरिक भारतीय समाज के संयुक्त परिवार का है। तो मैंने यहाँ पे जो बताया संयुक्त परिवार के बारे में, एकाकी परिवार में सिर्फ आ, मतलब जो व्यक्ति होगा उसका पति पत्नी और बच्चे होंगे सब, ठीक है। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे, और ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें और अपने सभी दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उसे दबाएं, साथ ही घंटे वाले आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे बिल्कुल टाइम पर। Thanks watching for video.